क्या आप भी उन लोगों में से एक हैं जिन्हें लगता है कि ai उनकी जॉब खा जाएगी? अभी रिसेंटली एक बंदा लॉन्च हुआ है, बंदा मेरा मतलब AI based software engineer launch हुआ है, जिसका नाम है devin, D E V I N। अब ये devin साहब क्या करते हैं, अपने कोई भी टास्क दें, ये उनकी प्लानिंग स्टार्ट करते हैं, उसका पूरा प्लान लिखते हैं, फिर इसका एक अपना फुल स्टैक अवेलेबल है। एक साइड के ऊपर ये अपना कोड लिखता है, एडिटर भी है इसके पास, एच टी एम एल व्यूअर भी होता है, और चार डिफरेंट किस्म के खाने इसके पास होते हैं। अगर कोई गलती आ जाए तो यही सॉफ्टवेयर या यही ai बेस्ड जो सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, ये बेसिकली उन बग्स को रिमूव करता है by systematically going into the bugs. अब लोग कह रहे हैं कि ai हमारी जॉब खा जाएगी। मुझे सिर्फ इस बात का जवाब दें कि ai के आने से कितने लोगों की जॉब चली गई है। आपने सुना है कि चैट जीपीटी आया, कितना तहलका मचाया उसने, कितने लोगों की जॉब्स गई? कोई आइडिया है आपको या किसी ने बताया आपको? नहीं, कोई इतना बड़ा इंपैक्ट नहीं पड़ा। अब होता क्या है, ये इस तरह के जो सॉफ्टवेयर्स हैं ai बेस्ड, ये एक काम करते हैं जो अपनी बहुत बेस्ट चीजें हैं वो आपको दिखाते हैं। लेकिन जैसे आप इसको कंपैरिजन में स्टार्ट करना शुरू कर देते हैं या आप इसको कंपेयर करते हैं विद चैट जीपीटी या some other tools out there, तब आपको इनकी खामियों का पता चलता है। ऑब्वियसली जो चीज़ लॉन्च हुई है इसका मतलब ये नहीं कि वो हंड्रेड परसेंट परफेक्ट है। Still they need to work on the performance of this software engineer called Devin. And the second thing is, अब उन्होंने करनी है इन्वेस्टमेंट रेस। अब इन्वेस्टमेंट के लिए क्या होता है, उन्होंने सबसे पहले अपना टॉप नॉच की प्रॉपर्टीज या क्वालिटीज बतानी कि ये devin कर देगा, devin ये कर देगा, devin ये कर देगा, devin ये कर देगा। फिर इन्वेस्टर पूछेगा फिर आपको हमारी क्यों जरूरत है, फिर वो तब बताएंगे कि इसमें खामियां कौन सी हैं और उनको इंप्रूव करने की कोशिश करेंगे। ऑब्वियसली ai जो है दुनिया में बहुत तेजी से बढ़ रही है, लेकिन इसका मतलब ये हरगिज नहीं है कि ai सारे के सारे सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स की जॉब खा जाएगी। इसकी मिसाल मैं देता हूँ, ऑटोनॉमस ड्राइविंग कार्स कितनी देर से अवेलेबल हैं, क्या सभी के सभी ड्राइवर्स इन्होंने रिप्लेस कर दिए? क्वेश्चन आपके सामने है, आप जरा चेक करें कि कितने परसेंट ड्राइवर्स जो हैं वो ड्राइवरलेस कार्स आने की वजह से अनएम्प्लॉयड हो गए। बल्कि on the other side Uber या करीम जैसी जितनी भी ऐप्स हैं वो इनको और भी यूटिलाइज कर रही हैं। अब भाई ये आप पे डिपेंड करता है कि आपने करना क्या है। एक और चीज, devin साहब कुछ नहीं बिगाड़ सकते अगर आप ai को अच्छे तरीके से समझ के चल रहे हैं। और अगर आपको लगता है कि जो ai आप सीख रहे हैं वो सबसे बेस्ट है, तो रुकें ज़रा, सब्र करें, दुनिया बहुत आगे पहुंच चुकी है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि दुनिया में बहुत ही बड़ी डिस्ट्रप्शन हो जाएगी कि ai आ गई है तो सभी की जॉब चली जाएंगी। मुझे एक बात बताएं, मेरी एक कंपनी है, मैं एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर को हायर करता हूँ और उसको बोलता हूँ कि भाई ये हमारा बहुत ही सेंसिटिव डेटा है, इसको आपने डील करना है। अब devin साहब क्या करते हैं, वो इंसान की तरह ही काम कर रहे हैं, लेकिन उन्हें ये नहीं पता चलना अभी भी कि कौन सी चीज़ अपलोड करनी है, कौन सी नहीं करनी, किस तरह का सेंसिटिव डेटा गिटहब पे डालना है, किस तरह का नहीं डालना।
एक इंसान को आप ट्रेन कर सकते हैं, उसे बता सकते हैं कि भाई ये लिमिटेशंस हैं, ये एथिक्स हैं, ये अखलाकियात हैं, वही बात, कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, उस तरीके से आप डील करते हैं। अब सेंसिटिव डेटा वाली कंपनियां कभी भी ये नहीं कहेंगी कि ai हमारा सारे का सारा डेटा को यूटिलाइज करके अपलोड करे। Similar thing happen with ChatGPT. लोग चैट जीपीटी को यूज करके अपना सेंसिटिव डेटा अपलोड नहीं करना चाहते। पाकिस्तान की और बात है, इंडिया की और बात है, लेकिन यहाँ पे खासतौर पे यूरोप के अंदर अपना पर्सनल डेटा कहीं पे अपलोड करते ही नहीं है। तो आपने कैसे सोच लिया कि devin साहब आएंगे और सब कुछ खा जाएंगे? It's not possible, या इसको दूसरे अल्फाज में बोलो इम्पॉसिबल है। रीजन क्या है? अभी बहुत टाइम लगेगा हमें वहां तक पहुंचने के लिए कि हमारी जॉब्स devin जैसी ai रिप्लेस कर दे। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आपने devin को यूज नहीं करना, इसका ये मतलब नहीं है कि चैट जीपीटी को यूज नहीं करना। आप ज़रूर यूज़ करें इन चीज़ों को, अपने स्किल्स को इम्प्रूव करें, ai को सीखें, और सीखना ही नहीं, ai को बनाने वाले बने, तब जाके पाकिस्तान में हम तरक्की कर पाएंगे। मुझे पता है आप में से काफ़ी लोग ये सोच रहे होंगे कि भाई मेरी जॉब तो गई। भाई पहले कौन सी जॉब लेके बैठे हैं जो अब गई? आपने अभी जॉब लेनी है तो ai को यूज़ करके जॉब को पक्का करने की पहले कोशिश करें, बाद में सोचें कि मेरी जॉब गई कि नहीं गई। क्या ख्याल है? और अगर आप भी ai और डेटा साइंस सीखना चाहते हैं तो codanics dot com पे जाएं, गूगल पे जाने के बाद codanics dot com लिखें और यहाँ पे हमारे कोर्सेज आपके सामने अवेलेबल हैं। अब फैसला आपने करना है कि devin आपकी जॉब खा रहा है कि आप प्लेट में रख के अपनी जॉब devin को दे रहे हैं। क्या ख्याल है आपका? क्या ख्याल है? ai सीखें और दूसरों को भी सिखाएं। Like, share, subscribe this video and press the bell icon. See you in the next one. Take care and Allah Hafiz.